अब मैं प्रोटीन फोल्डिंग के ऊपर जब बात करने की कोशिश करता हूं तो प्रोटीन फोल्डिंग में मैंने आपको प्राइमरी स्ट्रक्चर, ठीक है ना, प्राइमरी स्ट्रक्चर और सेकेंडरी स्ट्रक्चर, टर्शियरी स्ट्रक्चर और क्वाटरनरी स्ट्रक्चर जैसी बातचीत मैंने करी थी। और जब मैं प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी, क्वाटरनरी और ऐसे स्ट्रक्चर्स के ऊपर बात किया था तो मैंने शुरू में आपको ये चीज बताया था कि ये एक प्रोसेस ऑफ फोल्डिंग को ही शो करते हैं। जब कोई प्राइमरी स्ट्रक्चर फोल्ड करता है तो वो सेकेंडरी स्ट्रक्चर बनाता है, और सेकेंडरी स्ट्रक्चर फोल्ड करता है तो वो टर्शियरी स्ट्रक्चर, और टर्शियरी स्ट्रक्चर फोल्ड करता है तो वो क्वाटरनरी स्ट्रक्चर बनाता है, ठीक है। अब इंटरेस्टिंगली जब हम इस फोल्डिंग प्रोसेस की बात करते हैं तो ये एक सिक्वेंशियल प्रोसेस है, और सिक्वेंशियल प्रोसेस के साथ साथ जो है ये एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस भी हो सकता है। स्पॉन्टेनियस का मतलब जो है अपने आप होने वाला प्रोसेस, एनर्जेटिकली फेवरेबल प्रोसेस भी हो सकता है। कभी-कभी क्या होता है कि फोल्डिंग का या रीनेचुरेशन का प्रोसेस बिना किसी एनर्जी के मदद से भी हो सकता है, लेकिन हाँ वो प्रोसेस जो है वो प्रोटीन को करेक्टली फोल्ड कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये दोनों अलग चीजें हैं, ठीक है। तो फिलहाल के तौर पे जरा ध्यान देने की कोशिश करते हैं। तो प्राइमरीली सीक्वेंसेस में अगर आपके पास एक सीक्वेंस ऑफ अमीनो एसिड, अब इन सीक्वेंस ऑफ अमीनो एसिड्स को यहाँ पे दो ग्रुप्स को आप मेंशन कर रहे हैं। अब ये दो ग्रुप्स जैसे कि सीओ और NH2 या कोई भी दो ग्रुप्स हो सकते हैं, हो सकता है कि ये सिस्टीन को आप शो कर रहे हो या व्हाट एवर इट इज. तो मैं अगर यहाँ पे देखें तो यहाँ पे आप शो कर रहे हैं सीओ और इस तरीके से आप शो कर रहे हैं एनएच या समथिंग एल्स। तो जब ऐसे दो ग्रुप्स के बीच में कोई ना कोई इंटरेक्शन जैसे हाइड्रोजन बॉन्ड या डाइसल्फाइड बॉन्ड या कोई भी ऐसे इंटरेक्शंस होते हैं तो इसकी वजह से एक लीनियर चेन जो होता है पहले हाइड्रोजन बॉन्ड की वजह से कुछ ऐसे कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनाता है, और ये एक या तो हेलिक्स बना सकता है या तो ऐसे कुछ शीट जैसे स्ट्रक्चर्स बन सकते हैं। तो आपका जो प्राइमरी स्ट्रक्चर है उसमें कुछ मेन चेन में इंटरेक्शंस की वजह से आपको क्या देखने को मिलता है, हेलिक्स और शीट देखने को मिलता है, जो कि आप सेकेंडरी स्ट्रक्चर के तौर पे शो करते हैं। अब यही कई सारे सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स जो होते हैं वो फिर से जुड़ते हैं और सेकेंडरी स्ट्रक्चर से बनाते हैं कुछ दो या दो से ज्यादा सेकेंडरी स्ट्रक्चर जब जुड़ते हैं तो वो बनाते हैं मोटिफ, और मोटिफ जो होते हैं वो एक structural form, functional form of secondary structure बोल सकते हैं, जिनके पास कुछ प्रॉपर्टीज होती है, चाहे वो लिगेंड से बाइंड करने की, चाहे वो जो है एटीपी से बाइंड करने की, चाहे वो डीएनए से बाइंड करने की, ऐसे मोटिफ हो सकते हैं। और कई सारे मोटिफ मिलके बनाते हैं डोमेन, और डोमेन कई सारे मिलके बनाते हैं पूरा का पूरा टर्शियरी स्ट्रक्चर। तो एक सेकेंडरी स्ट्रक्चर जो है वो कैसे मोटिफ और मोटिफ से डोमेन, डोमेन से जो है टर्शियरी स्ट्रक्चर बना रहा है, कुछ इस फॉर्म में आपको देखने को मिलता है। और ये मोटिफ और डोमेन का कॉन्सेप्ट जो है मैंने पिछले जन्म में आपको बता रखा है। अगर आपने पिछले जन्म की बात सुनी होगी तो मैंने मोटिफ और डोमेन का हिस्सा जो है बताया था। याद आ रहा है मोटिफ क्या है और डोमेन क्या है, या भूल चुके हो?
तो प्रोटीन फोल्डिंग जैसा मैंने बताया कि कोई भी एक लीनियर स्ट्रक्चर जो है फोल्ड कर सकता है और फोल्ड करके जो है एक प्रॉपर फंक्शनल फॉर्म हो सकता है। जैसे सीधे शब्दों में बात करें तो फोल्डिंग का मतलब एक तरीके से होता है तैयार होना। कोई प्रोटीन जो है वो एक सही शेप में तैयार होता है, ठीक है, और तैयार होकर एकदम पावरफुल प्रोटीन ऐसा बन जाता है और जाके कोई ना कोई फंक्शन परफॉर्म करेगा। अब वो तैयार होता है तो उसके पास कुछ इस तरीके से तैयार होता है कि उसके पास कुछ स्पेसिफिक मोटिव, कुछ स्पेसिफिक डोमेन्स, ऐसी चीजें जो है वो बेसिक तौर पे बनती हैं, और वो बनेगा इसलिए क्योंकि उसमें कुछ इंटरेक्शंस इन्वॉल्व होंगे। तो याद रखें कि जो हम शो करते हैं प्रोटीन फोल्डिंग, उसके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन आती है। प्रोटीन फोल्डिंग एक फिजिकल प्रोसेस है। फिजिकल प्रोसेस का मतलब जिनमें थर्मोडायनेमिक्स इन्वॉल्व होगा। Protein folding is a physical process in which protein chain acquires it its native three dimensional structure. जब कोई भी एक लीनियर स्ट्रक्चर जो है उस प्रोसेस से जिससे वो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर गेन करता है उसी को बोलते हैं फिजिकल प्रोसेस है, वही प्रोटीन फोल्डिंग है। प्रोटीन फोल्डिंग में कोई भी पॉलीपेप्टाइड अपने थ्री डी कॉन्फॉर्मेशन को अचीव करता है। थ्री डी का मतलब थ्री डायमेंशनल, ठीक है। तो कोई भी प्रोटीन जब three dimensional three D space में प्रोटीन कॉम्पैक्ट होता है तो उसे बोलते हैं आप दैट इज प्रोटीन फोल्डिंग। इसके बाद हम बात करते हैं this process is a spontaneous process. अगर मैं स्पॉन्टेनियस प्रोसेस मेंशन करूंगा तो इसका डेल्टा जी नेगेटिव शो करूंगा या पॉजिटिव शो करूंगा? डेल्टा जी आप नेगेटिव शो करोगे। डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव होगी तो प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होगा और पॉजिटिव होगी तो प्रोसेस जो है वो नॉन स्पॉन्टेनियस होगा। एंड जब हम बात करते हैं तो this is assisted by some of the molecular chaperones. याद रहे असिस्ट मैंने बोला है, this is not performed by. कई सारे लिटरेचर में कई सारे लोग बोलते हैं कि फोल्डिंग चैपरॉन्स ही करवाते हैं। फोल्डिंग चैपरॉन्स करवाते नहीं है, उसको असिस्ट करते हैं, हेल्प करते हैं। अगर ये एसएसपी नहीं भी होगा ना तो भी प्रोटीन फोल्डिंग की प्रोसेस होगी, ठीक है। ध्यान रहे कि अगर चैपरॉन नहीं भी होगा तो प्रोटीन फोल्डिंग की प्रोसेस होगी, लेकिन प्रोटीन करेक्टली फोल्ड हो रहा है कि नहीं हो रहा है ये बात अलग है। लेकिन प्रोटीन फोल्डिंग एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है और उस प्रोसेस को असिस्ट करता है HSP, that is a heat shock protein या मॉलिक्यूलर चैपरॉन्स, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं this is crucial for protein functions, क्योंकि प्रोटीन की फोल्डिंग अगर नहीं होगी तो उसके पास स्पेसिफिक डोमेन्स तैयार नहीं होंगे, और तैयार नहीं होंगे तो वो किस स्पेसिफिक लिगेंड से, स्पेसिफिक सबस्ट्रेट से, स्पेसिफिक डीएनए से बाइंड कैसे करेगा। तो किसी भी प्रोटीन को फंक्शन परफॉर्म करने के लिए उसको सही तरीके से फोल्ड होना बहुत जरूरी है। और प्रोटीन में अगर फोल्डिंग सही नहीं हुई, मिसफोल्डेड प्रोटीन हो गया, फॉर एग्जाम्पल वन प्रोटीन जो है वो मिसफोल्डेड हो गया, तो क्या होगा, फिर वो जहां बाइंड करना था उसकी जगह किसी और से बाइंड कर जाएगा, और जिसकी वजह से प्रोटीन की एक्टिविटी जो है वो लॉस हो जाएगी। And because of the loss of activity of protein कई डिजीज जो है वो अपीयर होते हैं।
क्योंकि loss of function of protein जो है वो बहुत सारे डिजीज कॉज कर सकता है। एग्जांपल के तौर पे एक बहुत ही कॉमन प्रोटीन है प्रोटीन 53, जिसको आप P53 भी बोलते हैं। P53 में अगर लॉस ऑफ फंक्शन म्यूटेशन हो जाए तो कैंसर कॉज होता है, क्योंकि प्रोटीन 53 एक ट्यूमर सप्रेसर जीन होता है, ठीक है। तो इस तरीके की चीजें आप जानते हैं और हर जगह पे आप प्रोटीन के एक स्पेसिफिक स्ट्रक्चर के लिए जाने जाते हैं। आप लोग साइटोस्केलेटन पढ़ रहे होंगे आजकल, तो साइटोस्केलेटन में जो है बहुत सारी ऐसे इंपॉर्टेंट प्रोटीन्स का आपने नाम सुना होगा। उनमें किसी के पास एटीपी बाइंडिंग रीजन है, किसी के पास मायोसिन बाइंडिंग है, किसी के पास जो है ट्यूबलिन से रिलेटेड बाइंडिंग रीजन होंगे, किसी के पास अलग। वो डोमेन्स क्या हैं, स्पेसिफिक फंक्शंस क्या है, क्योंकि उनके पास स्पेसिफिक डोमेन रीजन आ रहा है। तो वो three D conformation of any protein is very very essential for any kind of functions. The process spontaneous है और ये एक बायोसिंथेसिस के बाद का प्रोसेस है, मतलब पोस्ट ट्रांसलेशनल फिनोमेना है। इसको आप बोलते हैं post biosynthesis process. Post biosynthesis process को आप बोलते हैं पोस्ट ट्रांसलेशन प्रोसेस, मतलब ट्रांसलेशन के बाद होने वाला phenomena. This protein folding is influenced by various factors, like they can be influenced by the solvent, salt, temperature और चैपरॉन्स। इनमें हम चर्चा करेंगे। मैंने कुछ कुछ चीजों के ऊपर बात करी थी, सॉल्ट के ऊपर, टेम्परेचर के ऊपर, कि ये कैसे जो है बेसिक तौर पे सॉल्युबिलिटी को अफेक्ट करते हैं और सॉल्युबिलिटी के साथ साथ वो फोल्डिंग को भी अफेक्ट कर सकते हैं। विल डिस्कस, लेकिन पहले प्रोटीन फोल्डिंग को पढ़ना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे प्रोटीन फोल्डिंग के बारे में बेसिक्स बताया। क्या कोई भी प्रोटीन फोल्डिंग एक प्रोसेस से होता है और वो प्रोसेस का नेचर जो है फिजिकल होता है, यानी थर्मोडायनेमिक्स बेस्ड होता है। थर्मोडायनेमिक्स का मतलब जिसकी एनर्जी डेल्टा जी रिलेटेड है भाई, डेल्टा जी उसकी फ्री एनर्जी मिनिमम या कम से कम होनी चाहिए तो वो स्टेबल होगा। The polypeptide three D conformation achieve करता है फोल्डिंग के थ्रू और assisted by the molecular chaperones and they are crucial for the protein function and misfolded proteins may cause the disease. याद रखें मिसफोल्डेड प्रोटीन हमेशा डिजीज कॉज करेगा जरूरी नहीं है। कोई बिगड़ा हुआ इंसान हमेशा किसी को पीटे ही ये जरूरी नहीं है, ठीक है। हो सकता है कि वो बिगड़ा हुआ प्रोटीन डिजीज कॉज करे, हो सकता है नहीं भी करे, ऐसे ये एक्यूमुलेटेड हो या डिग्रेड कर दिया जाए। और स्पॉन्टेनियस फोल्डिंग जो है, जैसा मैंने बताया कि अपने आप हो सकता है। अच्छा, प्रोटीन फोल्डिंग के ऊपर जब हम बात कर रहे थे तो प्रोटीन फोल्डिंग जो फिनोमेना आप स्पॉन्टेनियस थ्री डी कॉन्फॉर्मेशन ये सब चीजें शो कर रहे थे, यहां पे प्राइमरी स्ट्रक्चर ही फोल्ड करेगा या सेकेंडरी भी कर सकता है? सेकेंडरी भी कर सकता है। अगर प्राइमरी हो चाहे सेकेंडरी हो, अल्टीमेटली उसे किसमें पहुंचना होगा, टर्शियरी या क्वाटरनरी में। डिपेंड करता है कि वो सिंगल पॉलीपेप्टाइड का है या मोर देन वन पॉलीपेप्टाइड का। अगर वो सिंगल पॉलीपेप्टाइड होगा तो उसका जो हाईएस्ट लेवल ऑफ स्ट्रक्चर होगा वो टर्शियरी होगा, और क्वाटरनरी होगा तो उसका highest level of structure quaternary होगा, ठीक है।
ये चीज आप जानते हैं। अब अगर थोड़ा सा आगे लेके चलूं तो देखो और डिटेल में मैं प्रोटीन फोल्डिंग की बात कर रहा हूं, तो आपके पास ये लेवल ऑफ स्ट्रक्चर की बात करें तो प्राइमरी स्ट्रक्चर है आपके पास। प्राइमरी स्ट्रक्चर फोल्ड करके क्या बनाता है? Secondary structure. Secondary structure fold करके क्या बनाएगा? टर्शियरी स्ट्रक्चर। और टर्शियरी स्ट्रक्चर फोल्ड करके क्या बनाएगा? क्वाटरनरी स्ट्रक्चर। ये एक बेसिक जो है वो स्ट्रक्चर्स है। अब प्राइमरी स्ट्रक्चर जो होता है एक्चुअली में ओरिजिनल, ओरिजिनल पॉलीमर का जो चेन होता है यही होता है, लीनियर स्ट्रक्चर यही होता है। जो आपका लीनियर स्ट्रक्चर होगा वो आपका कौन होगा? यही आपका दैट इज प्राइमरी स्ट्रक्चर। इस प्राइमरी स्ट्रक्चर में आपके फिर स्ट्रक्चर में सेकेंडरी स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होता है। अब सेकेंडरी स्ट्रक्चर में बीटा शीट भी बनता है और अल्फा हेलिक्स भी बनता है। क्या बनता है? बीटा शीट भी बनता है और अल्फा हेलिक्स भी बनता है। और ये बीटा शीट अल्फा हेलिक्स किससे जुड़े हो सकते हैं? टर्न और टर्न और लूप से, ठीक है। अच्छा, टर्न और लूप का जो प्रेजेंस आप शो करते हैं वो एंड में शो करेंगे कि दो स्ट्रक्चर के बीच में शो करेंगे या इंटरमीडिएट शो करेंगे? टर्न और लूप, आप इसको ज्यादातर टर्न और लूप का जो प्रेजेंस शो करेंगे वो इंटरमीडिएट पोजीशन पे शो करेंगे। और टर्न और लूप में किस अमीनो एसिड का प्रेजेंस सबसे ज्यादा होता है? प्रोलीन और ग्लाइसिन का। तो कैन वी से दैट कि द इस चेन में प्रोलीन और ग्लाइसिन का जो प्रेजेंस है वो टर्मिनल पे होगा वो या इंटरमीडिएट पोजीशंस पे होगा? प्रोलीन और ग्लाइसिन टर्मिनल पोजीशन पे नहीं होना चाहिए, नहीं तो इन, आपके टर्मिनल पे ही टर्न आ जाएँगे जिससे कि दिक्कत हो जाएगी। इसलिए हम शो कर सकते हैं कि proline and glycine should present, should present in intermediate positions, yes और नो? ठीक है। अच्छा, बीटा शीट और अल्फा हेलिक्स में मैंने आपको जो most prominent amino acid form करते हैं ये भी बता रखा था, याद करो। अल्फा हेलिक्स के लिए बताया था एम ए एल ई के, और बीटा शीट के लिए क्या था? डब्ल्यू वाई एफ मोस्टली, और भी हैं लेकिन इतने मोस्टली मैंने बताए थे। तो ये रीजन कौन अल्फा हेलिक्स बनाएगा कौन बीटा शीट बनाएँगे ये भी आपको क्लियर है। सवाल ये आता है कि पहले कौन बनता है, पहले अल्फा हेलिक्स बनेगा या पहले बीटा शीट बनेगा? कोई बताएगा? पहले जो बनता है, पहले जो बनता है वो अल्फा हेलिक्स बनता है। पहले कौन बनेगा? अल्फा हेलिक्स, यानी हेलिकल स्ट्रक्चर बनने के चांसेस ज्यादा है, क्योंकि देखो शीट बनने के लिए स्ट्रैंड्स बनेंगे। ध्यान से समझिएगा, स्ट्रैंड्स, अब इसको ध्यान से समझिए कि बीटा शीट बनने के लिए क्या बनेंगे, डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रैंड्स होंगे, और स्ट्रैंड्स बनने के लिए आपके हेलिक्स बनने चाहिए, क्योंकि strands are the extended helix. जो स्ट्रैंड्स होते हैं वो क्या होते हैं, एक्सटेंडेड हेलिक्स होते हैं। तो हेलिक्स जब तक बनेगा नहीं, एक्सटेंडेड हेलिक्स नहीं बनेगा, दैट इज स्ट्रैंड नहीं बनेगा, और स्ट्रैंड नहीं बनेगा तो बीटा शीट नहीं बनेगा। तो सबसे पहले अल्फा हेलिक्स बनेगा, और अल्फा हेलिक्स के बाद लेटर स्टेज पे कौन बनेगा, लेटर स्टेज पे कौन बनेगा? बीटा शीट बनेगा। अरे कुछ समझ में आ रहा है यहाँ पे जो फॉर्मेशन हो रहा है कैसे किस तरीके से हो रहा होगा? इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं क्रिस्टलाइन फॉर्मेशन। क्या बोलते हैं? Crystalline formation. क्रिस्टलाइन फॉर्मेशन की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले बनेगा अल्फा हेलिक्स, उसके बाद बनता है आपके बीटा शीट, और बीच में क्या होते हैं इनके टर्न और लूप होते हैं। ये स्ट्रक्चर आपके पास पाए जाएंगे ऑर्डर ऑफ सिंथेसिस में। और ये स्ट्रक्चर जब ये बनते हैं और बीच में टर्न और लूप जो प्रेजेंट होते हैं, इसी पूरे स्ट्रक्चर को बोलते हैं क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर। ये क्रिस्टल जैसा नजर आता है, तो इसीलिए इसको बोला जाता है क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर। याद रखें क्रिस्टलाइन भी अलग-अलग तरीके के होते हैं, लेकिन उस प्रॉपर क्रिस्टल मत समझ लेना। बेसिक तौर पर ये कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनते हैं, उसको क्रिस्टल जैसा नजर आता है, इसलिए इसको जो क्रिस्टलाइन फॉर्म बोला जाता है। क्रिस्टलाइन का मतलब प्रॉपर क्रिस्टल नहीं, जैसे सॉलिड क्रिस्टल्स होते हैं, जैसे डायमंड है, जैसे जो है निकल है, ऐसे क्रिस्टल्स नहीं है, लेकिन इसका स्ट्रक्चर थोड़ा कॉम्पैक्ट हो जाता है, इसलिए आप इसे क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर बोलते हैं। It looks like crystalline structure, not exactly crystal है ये, ध्यान रहे। तो अब ये क्रिस्टल बन गया, कैसे बना? कुछ इंट्रा चेन हाइड्रोजन बॉन्ड बने होंगे अल्फा हेलिक्स में, कुछ इंटर रीजन्स बने होंगे बीटा स्ट्रैंड्स और शीट्स में, और कुछ टर्न एंड लूप बने होंगे। अब ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स जो है, इस सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स में कुछ ऐसे रीजन होंगे, कुछ ऐसे रीजन्स होंगे जिनके की आर ग्रुप में हाइड्रोफोबिक रीजन ज्यादा होंगे, जैसे कि अल्फा हेलिक्स। अल्फा हेलिक्स के आर ग्रुप में ज्यादातर जो है हाइड्रोफोबिक अमीनो एसिड्स होते हैं ना भाई, अरे यस और नो, कई सारे ऐसे अमीनो एसिड्स होंगे जिनके आर ग्रुप में हाइड्रोफोबिक रीजन होगा, जैसे कि गावली, गावली का मतलब glycine, alanine, valine, leucine, isoleucine, ठीक है। उसके बाद प्रोलीन, याद है कोड, गांव के लोग पीलो लेके एफएम सुनते हैं, याद आ रहा होगा तो वो थोड़ा सा कर लोगे। तो अब ये जो हाइड्रोफोबिक रीजन्स होते हैं, इसके बाद वो फॉर्म करते हैं एक फिनोमिना जिसको बोला जाता है हाइड्रोफोबिक कोलैप्स। ये पूरा का पूरा जो हाइड्रोफोबिक रीजन है एकदम कॉम्पैक्ट हो जाते हैं और इंटरनली कोलैप्स कर देते हैं। अब आप खुद एक बार मुझे बताओ, खुद थोड़ा सा सोचो, थोड़ी अच्छी चीजें बताओ कि हाइड्रोफोबिक अमीनो एसिड ज्यादातर बीटा शीट में होंगे कि अल्फा हेलिक्स में होंगे? ज्यादातर, ज्यादातर अल्फा हेलिक्स में होते हैं। ये चीज ध्यान रहे कि ज्यादातर जो हाइड्रोफोबिक अमीनो एसिड्स होते हैं अल्फा, अरे भाई उसमें एलेनिन है, उसमें ल्यूसीन है, ऐसे जो है आपके ज्यादातर किसमें होते हैं, in the case of alpha helix. और because of this hydrophobic collapse जो होगा मोस्टली बीटा शीट में होगा कि मोस्टली अल्फा हेलिक्स में होगा?
अल्फा हेलिक्स में होगा। तो हाइड्रोफोबिक कोलैप्स होने के बाद ये रीजन पानी से बचना चाहेगा कि पानी से एक्सपोज होना चाहेगा? बचना चाहेगा। और बचना चाहेगा तो प्रोटीन के सरफेस पर रहेगा कि प्रोटीन के अंदर बरीड होने चाहेगा? बरीड होना चाहेगा। तो हम ये बोल सकते हैं कि जो अल्फा हेलिक्स होंगे वो किसी भी प्रोटीन के अंदर की तरफ घुसेंगे, इंटीरियर की तरफ जाएंगे, और जो बीटा सीट्स होंगे या बीटा स्ट्रैंड्स होंगे वो किधर की तरफ भागने की कोशिश करेंगे? ये सरफेस पे भागने की कोशिश करेंगे। अगर किसी ने आपसे पूछ दिया कि अल्फा हेलिक्स किसी भी प्रोटीन के इंटीरियर होगा और बीटा सीट सरफेस पे होगा, क्या बताओगे कौन सरफेस पे होगा? बीटा शीट। क्यों? और अल्फा हेलिक्स इंटीरियर। ये रीजन क्या है, ये प्रोसेस क्या है? Hydrophobic collapse. इसमें जो अल्फा रीजन में जो अमीनो एसिड्स थे जिनके आर ग्रुप में हाइड्रोफोबिक ग्रुप्स या अमीनो एसिड्स थे, ये आपस में इंटरेक्ट करके कोलैप्स कर गए, इसी को बोलते हैं हाइड्रोफोबिक कोलैप्स। मतलब ये एक कोलैप्स हो गया, हाइड्रोफोबिक ग्रुप्स करीब आ गए और ऊपर की तरफ हाइड्रोफिलिक ग्रुप्स चले गए, इस तरीके से। अब यही स्ट्रक्चर जो है फाइनली और कंफर्म और ज्यादा जो है इंटरेक्ट करके आर ग्रुप यानी साइड चेन का इंटरेक्शन होके क्या बनाएगा? टर्शियरी स्ट्रक्चर। क्या बनाएगा? Tertiary structure. और इसी टर्शियरी स्ट्रक्चर में क्या होगा? इसी टर्शियरी स्ट्रक्चर में आपके पोलर और कोवेलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा, जैसे आयनिक बॉन्ड का फॉर्मेशन हो गया, हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन हो गया और साथ में डाइसल्फाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन हो गया। इन सब के बाद यहां पे क्या होगा? सब यूनिट का एसोसिएशन होगा और सब यूनिट एसोसिएट करके क्या बना देगा? क्वाटरनरी। कई सारे जो है टर्शियरी मिलके क्या बनाएंगे? क्वाटरनरी। एक टर्शियरी, दो टर्शियरी, तीन टर्शियरी, चार क्वाटरनरी। ये कुछ समझ में आया क्या? तो चलिए देखने की कोशिश करें क्या मैंने डिटेल में बताया कि आपके पास जो प्राइमरी स्ट्रक्चर होगा इसी को बोलते हैं ओरिजिनल पॉलीमर चेन। इसी ओरिजिनल पॉलीमर चेन में जो है इस, इससे क्या होगा? इंटरेक्शन होगा और क्या बनाएगा? Crystalline formation. क्रिस्टलाइन फॉर्मेशन का मतलब है कि अल्फा बीटा एंड टर्न ये बनेगा, alpha helix beta sheet and turn, और ये हो जाएंगे सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स। और ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स में फिर क्या होगा? हाइड्रोफोबिक कोलैप्स। और कोलैप्स होगा तो आपके पास अल्फा हेलिक्स कहां की तरफ प्रेजेंट होंगे? इंटीरियर साइड में, और बीटा शीट कहां पे प्रेजेंट होंगे? सरफेस साइड में। और, और इंटरेक्शन होके क्या बनाएगा? टर्शियरी। और टर्शियरी में फिर एक कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनेगा और कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर में एक सरफेस होगा और एक कोर होता है। और सरफेस और कोर, यहां पे जो कहानी बनती है सरफेस और कोर, तो सरफेस पे कैसे अमीनो एसिड होंगे? मोस्टली पोलर होंगे कि नॉन पोलर होंगे? और जो कोर होगा, जो इंटीरियर होगा, उसमें कैसे होंगे? मोस्टली नॉन पोलर होंगे। अच्छा, जो सरफेस पे मैं पोलर बोल रहा हूं इसका मतलब सिर्फ पोलर होगा कि नॉन पोलर भी होगा?
पोलर भी होगा नॉन, लेकिन कहने का मतलब यह है कि यहाँ पे पोलर ज्यादा होगा नॉन पोलर से सरफेस पे, और कोर में नॉन पोलर ज्यादा होगा पोलर से, यह कहने का मतलब है। यह चीज ध्यान है कि ऐसा नहीं कि सरफेस पे सिर्फ पोलर है अंदर नॉन पोलर है, और ऐसा नहीं कि सरफेस पे सिर्फ पोलर है अंदर सिर्फ नॉन पोलर है। इसका मतलब यह है कि सरफेस पे पोलर अमीनो एसिड का प्रेजेंस ज्यादा होगा as compare to non polar, and दूसरे शब्दों में बोला जाए तो कोर में नॉन पोलर अमीनो एसिड का प्रेजेंस ज्यादा होगा as compare to the polar. ठीक है, तो ये चीज आ जाएगी आपके पास। तो आपके पोलर और कोवेलेंट इंटरेक्शंस यहाँ पे होंगे, और होने के बाद क्या बनेगा, सब यूनिट एसोसिएशन होगा और एक क्वाटरनरी स्ट्रक्चर बनेगा। This is the detailed step of the protein folding जो आप देख रहे हैं। कुछ समझ में आई बात? अरे हाँ या ना? ठीक है, तो प्रोटीन फोल्डिंग कुछ कुछ आपको ये जो सिंपल डायग्राम जो मैंने बताया था, इस सिंपल डायग्राम में आपने देखा प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी वाला केस, लेकिन उसमें थोड़ा सा इंटरेस्टिंग मैंने बताया कि कैसे आपके पास जो है सबसे पहले आपका प्राइमरी था, फिर क्रिस्टलाइन का फॉर्मेशन हो रहा था। याद रख क्रिस्टलाइन फॉर्मेशन जो है इसके बाद बनता है सेकेंडरी, और हाइड्रोफोबिक कोलैप्स के बाद बनता है tertiary. This step should be clear. Primary structure के बाद क्रिस्टलाइन फॉर्मेशन होगा तो बनेगा सेकेंडरी, और हाइड्रोफोबिक कोलैप्स होगा तो बनेगा टर्शियरी, और उसके बाद सब यूनिट एसोसिएशन और इन सब चीजों के बाद बनता है क्वाटरनरी। यस और नो, क्लियर है? थोड़ा और डिटेल में चलते हैं धीरे धीरे, ठीक है। तो इतनी बातें समझ में आ गई तो दैट्स, हाँ जी। क्रिश्चियन एनफिंसन के साइंटिस्ट, एक साइंटिस्ट थे क्रिश्चियन एनफिंसन, और इनके एक्सपेरिमेंट के ऊपर एक बातचीत कर लेते हैं। कई सारे लिटरेचर में इनको नाइनटीन फिफ्टीज दिया हुआ है कि कई सारे बुक में नाइनटीन फिफ्टीज बोलते हैं, कई लोग नाइनटीन सिक्सटीज बोलते हैं, लेकिन इनका जो पेपर आया था 1973 में आया था, ठीक है। तो अब ये लिटरेचर में कहीं लिखे तो यहाँ पे लड़ाई करने मत आ जाना, मैं जो है उनका जो जहाँ पे कोट किया गया पेपर मैं उस ईयर से जो है यहाँ पे इसलिए लिखा हुआ 1973 एग्जैक्ट, ठीक है। तो अब इसमें जब हम बात करने की कोशिश करते हैं तो इन्होंने एक, मैंने थोड़ा सा प्रोटीन के जब डाइसल्फाइड वाला प्रोबेबिलिटी बता रहा था तो इनका केस यूज करवाया था, और उसमें बोला था कि एनफिंसन जो है वो आरएनएज ए को लेके जो है काम किए थे। इन्होंने आरएनएज ए एक ऐसा एंजाइम है जिसको बोलते हैं राइबोन्यूक्लिएज ए, जो कि आरएनए को तोड़ता है, इसी के फोल्डिंग और रीफोल्डिंग के ऊपर बात करी थी। इन्होंने किया क्या कि इस आरएनएज ए को दो डीनेचरिंग एजेंट के साथ ट्रीट किया, ठीक है। पहला जो डीनेचरिंग एजेंट था वो था यूरिया, और दूसरा डीनेचरिंग एजेंट था वो है बीटा मरकैप्टोएथेनॉल। अगर पिछले जन्म की बातें थोड़ी याद हो तो यू कैन टेल दैट कि यूरिया जो है वो क्या इनहिबिट कर सकता है, hydrogen bond and hydrophobic interactions, और बीटा मरकैप्टोएथेनॉल क्या तोड़ सकता है, डाइसल्फाइड बॉन्ड्स। तो अब हम से, हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों एजेंट मिलके आरएनएज ए को इनएक्टिवेट कर देंगे या डीनेचर कर देंगे, जिसकी वजह से जो है आपका ये नेटिव की जगह डीनेचर्ड हो जाएगा। अब जब डीनेचर्ड हो जाने के बाद यूरिया और बीटा मरकैप्टोएथेनॉल को हटा लेंगे तो ये जो नेटिव कॉन्फॉर्मेशन है वो फिर से रीगेन होने लगेगा, ठीक है। तो इसी बेसिस पे जो है बेसिक तौर पे काम की गई थी और इन्होंने कुछ कंक्लूजन उसके बाद निकाला, उन कंक्लूजन्स को समझेंगे, लेकिन इन्होंने बताया कि जो अमीनो एसिड सीक्वेंसेस होते हैं वही फोल्डिंग इंफॉर्मेशन को कंटेन करते हैं, कुछ और नहीं है कि फोल्डिंग के लिए कोई तंत्र मंत्र करना है, मतलब उसी के अंदर ही फोल्डिंग का सारा इंफॉर्मेशन है। जैसे आपके अंदर ही सारी इंफॉर्मेशन है बनने बिगड़ने का, वैसे ही जो है अमीनो एसिड सीक्वेंस ही बताएगा कि प्रोटीन फोल्ड कैसे होगा। एंड उसके अलावा there is a one important thing कि सिर्फ और सिर्फ स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शंस नहीं, सिर्फ और सिर्फ डाइसल्फाइड बॉन्ड नहीं, क्योंकि कई लोग अभी भी ये बोलते हैं कि प्रोटीन प्रॉपर फोल्ड करेगा तो उसमें सिर्फ जो है डाइसल्फाइड बॉन्ड का रोल होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। डाइसल्फाइड बॉन्ड इंपॉर्टेंट जरूर है, लेकिन डाइसल्फाइड बॉन्ड के अलावा जो वीक इंटरेक्शंस, जिसको बोला जाए तो hydrogen bond and hydrophobic interactions, ये दो इंटरेक्शंस जो है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। डाइसल्फाइड बॉन्ड को तोड़ने वाला कौन होता है? बीटा मरकैप्टोएथेनॉल। और हाइड्रोजन बॉन्ड और हाइड्रोफोबिक को तोड़ने वाला कौन है? यूरिया, ठीक है। चलिए देखने की कोशिश करते हैं। तो लेट्स डिस्कस हियर, ये उन्होंने आरएनएज ए को शो किया था। ये आरएनएज ए का स्ट्रक्चर है जिसमें आरएनएज ए के पास जो है वो आठ सिस्टीन होता है और आठ सिस्टीन जो मिलके चार डाइसल्फाइड बॉन्ड बना रहे होते हैं, और चार डाइसल्फाइड बॉन्ड के बनाने की प्रोबेबिलिटी जो है कि जो 26 वाला है वो चौरासी से, 40 वाला पंचानवे से, अट्ठावन वाला 110 से या 65 वाला 72 से, इसकी प्रोबेबिलिटी मैं पिछले क्लास में बता चुका हूं। पढ़ चुके हैं कि नहीं पढ़ चुके हैं? Probability is one upon one zero five, one upon one zero five थी, यानी ये सारे के सारे डाइसल्फाइड बॉन्ड 105 बार में से एक बार अपीयर होगा, मतलब उसकी प्रोबेबिलिटी इतनी है। तो ये जो फॉर्म है वही नेटिव स्टेट है, इसी को बोलते हैं this is the native state, that native state is catalytically active state, यानी एंजाइमेटिकली एक्टिव है। ये आरएनएज ए आरएनए के साथ बाइंड करके उसे तोड़ सकता है। अगर आपने इसे जो है यूरिया दे दिया और बीटा मरकैप्टोएथेनॉल दे दिया, लगभग यूरिया का जो कॉन्सेंट्रेशन होता है टू टू फोर मोलर आप यूरिया देते हैं और कुछ कॉन्सेंट्रेशन जो है वो लगभग बीटा मरकैप्टोएथेनॉल का देते हैं। जैसे ही आपने यूरिया और बीटा मरकैप्टोएथेनॉल को दिया, urea will break the non covalent interactions या weak interaction like hydrogen bond and hydrophobic interaction, and this disulphide bond, ये जो बीटा मरकैप्टोएथेनॉल है इस डाइसल्फाइड बॉन्ड को क्या करेगा, तोड़ देगा या रिड्यूस कर देगा, जिससे कि ये सारे के सारे जो सल्फर है अब वो बॉन्ड बनाने की जगह जो है वो थायोल ग्रुप में हो गए, रिड्यूस्ड हो गए, ऑक्सीडाइज्ड होने के बजाय रिड्यूस्ड हो गए। तो बीटा मरकैप्टोएथेनॉल ने डाइसल्फाइड बॉन्ड को तोड़ दिया, beta mercaptoethanol break disulphide bond. अब इंटरेस्टिंगली एक बड़ी कहानी ये हो जाती है कि अब जो डाइसल्फाइड बॉन्ड के ऊपर चर्चा कर रहे थे, इसमें ये जो कोर्स स्ट्रक्चर है ये नेचर नेटिव है कि डीनेचर्ड हो गया है, दिस इज डीनेचर्ड, अनफोल्डेड। तो ऐसे स्ट्रक्चर को आप क्या बोलोगे, अनफोल्डेड, मतलब फोल्ड नहीं है वो, या दूसरे तौर पे इसको बोलोगे डीनेचर्ड। अब ये डीनेचर्ड से जिसमें डाइसल्फाइड बॉन्ड टूट गया है, अब इसमें दो केसेस देखे गए। अगर आपने इससे जो है सिर्फ बीटा मरकैप्टोएथेनॉल को हटाया, सिर्फ बीटा मरकैप्टोएथेनॉल को हटाओगे तो सिर्फ जो है यहां पे यूरिया आप शो कर रहे हो कि यूरिया अभी भी प्रेजेंट है, बीटा मरकैप्टोएथेनॉल हट गया है, तो बीटा मरकैप्टोएथेनॉल हट जाएगा लेकिन अभी भी यूरिया प्रेजेंट है, तो डाइसल्फाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा जरूर, लेकिन जहां पे होना चाहिए वहां पे नहीं होगा, इनकरेक्ट पोजीशन। हो सकता है कि जो 26 वाला 84 से कर रहा था वो जो है 40 वाला 84 से कर ले, कुछ ऐसा कर ले, या जो है 26 वाला 58 से कर ले, ऐसे कुछ जो है मैं मुझे एग्जैक्ट पोजीशन इसमें जो है मैं नहीं शो कर रहा हूं, एक रैंडम पोजीशन बता रहा हूं कि जो होना चाहिए वो नहीं हुआ। यहां पे देखो डाइसल्फाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन हुआ, हो तो गया क्योंकि बीटा मरकैप्टोएथेनॉल आपने हटा दिया था, लेकिन ये डाइसल्फाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन करेक्ट था कि इनकरेक्ट था? इनकरेक्ट था। अच्छा, यहां पे यही ये प्रोसेस जो कहला रहा था नेटिव से जो है डीनेचर्ड फॉर्म में जाने के लिए, this process is known as denaturation. इसी प्रोसेस को आप क्या बोलते हैं, डीनेचुरेशन बोलते हैं। और ये डीनेचर्ड फॉर्म जैसे आपने बीटा मरकैप्टोएथेनॉल हटाया तो वो फोल्डिंग करने लगेगा, तो ऐसे को क्या बोलोगे, रीनेचुरेशन। अच्छा, ये जो रीनेचुरेशन हुआ है ये रीनेचुरेशन फास्ट होगा कि स्लो होगा?
स्लो होगा, क्योंकि अभी भी एक एजेंट वहां प्रेजेंट है और वो कौन है? यूरिया। अभी भी कुछ ऐसे एजेंट्स हैं जो कि वीक इंटरेक्शन को बनने नहीं देंगे। यहां पे याद रहे कि डाइसल्फाइड बॉन्ड जरूर बनेगा, लेकिन हाइड्रोजन और हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन अभी भी नहीं बने हैं because of the presence of urea. And इसी वजह से जो डाइसल्फाइड बॉन्ड का पोजीशन आपने शो किया था वो इनकरेक्ट शो किया था। क्या शो किया था? इनकरेक्ट। तो जैसे ही, जैसे ही अब आपने इस पूरे केस से यहां से यूरिया भी हटा दिया, क्या किया आपने? यूरिया भी हटा दिया और बीटा मरकैप्टोएथेनॉल भी हटा दिया। दोनों हटा देने की वजह से अब रीनेचुरेशन फास्ट हो जाएगा। रीनेचुरेशन स्लो होगा कि फास्ट होगा? फास्ट हो जाएगा। और रीनेचुरेशन फास्ट होगा और जो डाइसल्फाइड बॉन्ड बनेगा अब वो करेक्ट पोजीशन पे बनेगा, इनकरेक्ट पे बनेगा? देखो करेक्ट पे बन रहा है। तो जैसे ही removal of the urea and beta mercaptoethanol करेंगे, यहां पे नेटिव फिर से वापस आ जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि जो स्पॉन-, जो फोल्डिंग का प्रोसेस है, जो रीनेचुरेशन का प्रोसेस है, वो एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। किसी एजेंट की वजह से अगर प्रोटीन डीनेचर होता है और उस एजेंट को आप हटा देते हैं, किसी एजेंट की वजह से प्रोटीन डीनेचर होता है और अगर आप उस एजेंट को हटा देते हैं तो प्रोटीन वापस से फोल्ड हो जाएगा अपने आप। लेकिन याद रहे कि उसमें भी आपको नॉन कोवेलेंट या वीक इंटरेक्शन भी जरूरी है, सिर्फ डाइसल्फाइड बॉन्ड जरूरी नहीं है। क्योंकि अगर नॉन वी, नॉन या वीक इंटरेक्शंस की बात करें, उनको आप नहीं हट, मतलब उनके एजेंट को नहीं हटाते हैं, अगर वो ऑलरेडी टूटे हैं, ऑलरेडी बन नहीं रहे हैं, तो डाइसल्फाइड बॉन्ड जो बनेगा वो इनकरेक्ट पोजीशन पे बन जाएगा। एंड बिकॉज ऑफ दिस अगर आप उसको हटा दे, उस एजेंट को जिसने नॉन कोवेलेंट इंटरेक्शन को तोड़ रखा था, तो डाइसल्फाइड बॉन्ड जो बनेगा वो करेक्ट पोजीशन पे बनेगा। तो कहने का यह मतलब है कि ये दो तीन चार कंक्लूजन्स निकल के यहां पे आते हैं। पहला कंक्लूजन निकल के आता है कि फोल्डिंग एक ऐसा प्रोसेस है, स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। फोल्डिंग एक ऐसा प्रोसेस है, फिजिकल प्रोसेस है। फिजिकल क्यों? फिजिकल का मतलब यह है कि एनर्जेटिकली स्टेबल होना चाहिए, जो सबसे ज्यादा स्टेबल होगा वही यहां पे फेवरेबल होगा। इसके बाद तीसरा ये कि जो hydrogen bond and hydrophobic interaction, hydrogen bond and hydrophobic, ये भी इंपॉर्टेंट इंटरेक्शन है कि नहीं है? ये भी इंपॉर्टेंट इंटरेक्शन है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हो जाती। और फोर्थ इंपॉर्टेंट चीज कि जो स्ट्रक्चर होता है वो अमीनो एसिड के सीक्वेंस में ही होता है, तो अमीनो एसिड सीक्वेंस ही जो है गवर्न करता है थ्री डी फोल्डिंग को। ये कुछ चार इंपॉर्टेंट कंक्लूजन्स निकल के आया एनफिंसन के एक्सपेरिमेंट से कि protein folding is a spontaneous process, it's a physical process, non covalent interaction is also important, and the amino acid sequence contains the information of the folding. ठीक है, अब जरा यहाँ पे देखने की कोशिश करो। अब जैसे किसी ने एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन पूछा कि अगर इनकरेक्ट डाइसल्फाइड बॉन्ड बन गया है, उसके बाद अगर हम यूरिया को हटा रहे हैं, अगर इनकरेक्ट डाइसल्फाइड बॉन्ड बन गया है उसके बाद अगर हम यूरिया को हटाएँगे तो तब क्या इसके बाद करेक्ट बनेगा क्या? तो ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन पूछा है, लेकिन इसके बाद नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी डाइसल्फाइड बॉन्ड बन चुका है। आपको यहाँ से हटाना पड़ेगा, इस अनफोल्डेड से आप एक, आपको यूरिया हटाना पड़ेगा और यहाँ से बीटा मरकैप्टोएथेनॉल, तभी तो आप जब डाइसल्फाइड बॉन्ड बन जाएगा दोबारा टूट के थोड़ी बनेगा, तोड़ने के लिए फिर आपको बीटा मरकैप्टोएथेनॉल चाहिए। तो यहाँ पे जब बन चुका एक बार यूरिया आपने दिया ही था, उसके बाद आपने फिर वापस अगर एक बार इनकरेक्ट पोजीशन पे बन गया तो भले ही आप यूरिया हटा दीजिए, उससे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। वहाँ पे जो इनकरेक्ट का इनकरेक्ट रहेगा, क्योंकि इसको तोड़ने के लिए कोई बीटा मरकैप्टोएथेनॉल नहीं है। आपको बीटा मरकैप्टोएथेनॉल यूरिया एक साथ हटाना पड़ेगा, या यूरिया को पहले हटाइए फिर बीटा मरकैप्टोएथेनॉल को हटाइए, ठीक है ना। तो ये ध्यान रहे कि आपको बीटा मरकैप्टोएथेनॉल अगर पहले हटा देंगे, यूरिया अभी भी रहेगा, इनकरेक्ट डाइसल्फाइड बॉन्ड बन जाएगा, तो उससे करेक्ट नहीं बन पाएगा। आपको अगर हटाना है तो दोनों ही हटाएँगे। अच्छा क्वेश्चन था और ये चीज ध्यान रहे, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं कि जैसा मैंने बताया कि कंक्लूजन क्या था एनफिंसन जी का, तो जैसे बाहुबली द कंक्लूजन था वैसे एनफिंसन द कंक्लूजन है ये, है ना। कटप्पा ने बाहुबली को क्या क्यों मारा, वैसे ही प्रोटीन फोल्डिंग के लिए हाइड्रोफोबिक और हाइड्रोजन बॉन्ड का इंटरेक्शन इंपॉर्टेंट है कि नहीं, वही देख लेते हैं। तो सबसे पहला कंक्लूजन एनफिंसन का, sequence of amino acids in the protein contains the information necessary for the folding. किसी भी प्रोटीन के फोल्डिंग के लिए जो सीक्वेंस है वही कंटेन करता है। दूसरा, thermodynamic hypothesis of the protein folding, मतलब जो सबसे स्टेबल होगा, जो सबसे फेवरेबल होगा, वही जो है सबसे स्ट्रक्चर बनेगा। तीसरा कि नेटिव कॉन्फॉर्मेशन जो है ऑफ अ प्रोटीन सबसे मोस्ट स्टेबल होगा, जैसा मैंने बताया। And the weak interactions like hydrogen bond and hydrophobic is vital, is very important, is crucial, is essential for the disulphide bond formation. Disulphide bond formation और नेटिव स्ट्रक्चर के लिए वीक इंटरेक्शन का होना भी जरूरी है। समझ में आया क्या? ठीक है, तो ये कहानी जो है वो आपको देखने को मिलती है ये एनफिंसन एक्सपेरिमेंट्स के केसेस में। तो एनफिंसन एक्सपेरिमेंट्स का जो केस बना था ये कहानी बन गई है, बाकी देख लेना। कोई बोल रहा है इनकरेक्ट डाइसल्फाइड, फिर से बता दीजिए। अच्छा, ऐसा कुछ इनकरेक्ट डाइसल्फाइड में समझ में नहीं आया है या समझ में आ गया है? और भी किसी को ये डाउट है इनकरेक्ट डाइसल्फाइड नहीं समझ में आया?
ठीक है, अब जो है बेसिक तौर पे देखो जोड़ी ब्रेकर और जोड़ी मेकर वाली कहानी है। एक बार फिर से मैं समझा देता हूं, नहीं तो एक तो वैसे मेरे से बच्चे आजकल बहुत भन्नाए पड़े हैं, पता नहीं क्या खा के बैठे हुए हैं कि सब मेरे ऊपर चिल्लम चिल्ली मचाते, कुछ भी बोल देता हूं ऐसे चढ़ जा रहे हैं जैसे पता नहीं क्या कर दिया मैं ना। मतलब मैं इतना प्यार मतलब अपने पांच साल की जर्नी में मैंने नहीं देखा था जितना प्यार मुझे अब मिल रहा है। तो मैं बता देता हूं, नहीं तो फिर से कोई ग्रुप में जो है तांडव करना बैठ जाएगा। ठीक है, फोल्डिंग के लिए देखो एनफिंसन एक्सपेरिमेंट बड़ा सिंपल सा एक्सपेरिमेंट था और बच्चे का डाउट बड़ा लॉजिकल था, लेकिन क्या करें। ठीक है, <clears throat> क्या इंटरेस्टिंग सी कहानी है। अब इसके ऊपर जब मैंने बात किया था तो भाई कोई भी प्रोटीन हो, अब इस प्रोटीन के जैसे ही आपने क्या दिया, इस इसमें से जैसे ही आपने यूरिया दे दिया और जैसे ही आप इसको बीटा मरकैप्टो एथेनॉल दे दोगे और जैसे ही दोनों दो दे दोगे तो ये क्या हो जाएगा, ये नेटिव से डीनेचर्ड हो जाएगा। ठीक है, नेटिव से डीनेचर्ड हो जाएगा। अब यहां से दो कहानियां बनेंगी, दो कहानियां बनने वाली हैं। अब दो कहानियां ये बनेगी कि पहली कहानी है कि अगर, ठीक है, पहला मैं तीनों कहानी बता देता हूं। पहला ये केस हटता है कि मैं अभी जो है यूरिया अभी भी है, आपने सिर्फ क्या हटाया है, बीटा मरकैप्टो एथेनॉल हटाया है। ठीक है, तो जो प्रोटीन बनेगा इसमें सिर्फ कौन सा बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा, और ये जो फॉर्मेशन होगा वो करेक्ट पोजीशन पे नहीं होगा, क्योंकि इसके करेक्ट पोजीशन बाइंडिंग के लिए हाइड्रोजन और हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन भी जरूरी है। तो जिसकी वजह से ये जो डाइसल्फाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा वो कैसा होगा, इनकरेक्ट होगा। ये प्रोसेस जो होगा थोड़ा सा फास्ट होता है। कैसा होता है ये प्रोसेस? फास्ट होता है, है ना, स्लो होगा। ये प्रोसेस कैसा होगा? स्लो होगा। क्यों होगा स्लो? क्योंकि यूरिया अभी भी प्रेजेंट है, क्योंकि यूरिया अभी भी प्रेजेंट है। अब यूरिया प्रेजेंट है तो जैसे मान लो कि कहीं पे हाइड्रोजन बॉन्ड बनने वाला था और हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बन पाया, और जब नहीं बन पाया तो जिसकी वजह से डाइसल्फाइड जो ये कॉन्फर्मेशन मिल रहा था डाइसल्फाइड के लिए वो मिलेगा ही नहीं, तो कुछ और डाइसल्फाइड का पोजीशन क्रिएट होगा। तो ये कहानी जो ऐसे होती है। अब इसको इस तरीके से समझ सकते हैं कि चार जो है कपल्स थे, चार बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड थे। कपल्स मतलब अभी फरवरी का महीना है तो कपल वाला एग्जाम्पल थोड़ा ज्यादा अच्छा रहेगा। अब उनका ब्रेकअप करा दिया आपने, और ब्रेकअप के बाद सभी के जो है कान में पट, आंख में पट्टी बांध दी, मतलब आंख नहीं खोले हुए हो, कहने का मतलब आंख ब-, खुले होने का मतलब हाइड्रोजन और हाइड्रो-, हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन भी हो सकता था, लेकिन आपने आंख पे पट्टी बांध दी है और कान में भी ईयरफोन लगा दिया हुआ है, ना आपको हाइड्रोजन बॉन्ड दिख रहा है ना हाइड्रोफोबिक। अब आपको किसी भी एक फीमेल पार्टनर के पास जाना है और अगर आप चले गए तो दोबारा आप उसको वापस से सही नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपके आंखों पे पट्टी बनी है और कान पे भी ईयरफोन लगा हुआ है। गलती से किस, अब जरूरी तो है नहीं कि सब सही बनेंगे, हो सकता है कि एक्स पर्सन जो है किसी दूसरे पार्टनर के साथ चला गया, दूसरा वाला तीसरे के साथ चला गया, तो यहां पे जो बॉन्डिंग होगी वो करेक्ट होगी कि इनकरेक्ट होगी? इनकरेक्ट होगी। क्यों? क्योंकि बाकी के दो फोर्सेस जो हाइड्रोजन हाइड्रोफोबिक है वो तो अभी बन ही नहीं रहे थे, और ये प्रोसेस भी रीनेचुरेशन है लेकिन धीरे होगा, क्योंकि जब आंख बंधा हुआ है, कान पे कुछ ईयरफोन लगा हुआ है, तो आप धीरे धीरे जो है साइलेंटली चेक करेंगे भाई यही है कि नहीं है, ठीक है। और जैसे ही आप अब इसका थोड़ा और चेक करिए कि अब इसके बाद अगर आप यूरिया को हटा भी दे, यूरिया को अगर आपने हटा भी दिया और बीटो मरकैप्टोएथेनॉल तो पहले से हटा हुआ है, तो इसके बाद प्रोटीन भले ही फोल्ड होगा लेकिन स्टिल ये कैसा फोल्डेड होगा, इनकरेक्ट ही होगा, क्योंकि डाइसल्फाइड बॉन्ड एक बार बन गए हो तो बन गए हो। अब अगर आपने एक गलत जोड़े के साथ हाथ पकड़ लिया तो पकड़ लिया, क्योंकि आप तो सही नहीं होगा, चाहे आप पट्टी खोल भी लो तो गेम ओवर, क्योंकि आपने पहले ही पकड़ना था, तो ये कहानी होगी। अब दूसरी केस देखो कि अब यहां पे क्या है कि दूसरा केस मैं ये बोल रहा हूं कि पहले आपने जो हटाया, ठीक है, तो second case we can simply say that कि आपने यहां पे यूरिया को हटा दिया और बीटा मरकैप्टोएथेनॉल अभी भी रखा हुआ है। यूरिया को हटाया लेकिन बीटा मरकैप्टोएथेनॉल अभी भी रखा हुआ है, और जैसे यूरिया को हटाया बीटा मरकैप्टोएथेनॉल रखा हुआ है, तो यहां पे प्रोटीन फोल्ड तो करेगा लेकिन क्या बनेगा, हाइड्रोजन बॉन्ड एंड हाइड्रोफोबिक। और इसके बाद जब आपने यूरिया और फिर बीटा मरकैप्टोएथेनॉल दोनों को हटा दिया, तो क्योंकि hydrogen bond and hydrophobic interaction पहले ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो पहले अगर आंख खुले हैं, कान खुला है तो आपको दिख रहा है कि भाई पहले कैसे करना है, और जब आपको बोला जाए कि जाइए पार्टनर को पकड़िए तो आप उसी पार्टनर को पकड़ेंगे जो आप चाहते हैं, क्योंकि आपने पहले हाइड्रोफोबिक और हाइड्रोजन बॉन्ड बना रखा है, आपने प्रॉपर फोल्ड कर रखा है। तो यहां पे जो डाइसल्फाइड बॉन्ड बनेगा वो कैसा बनेगा, करेक्ट बनेगा, ठीक है। ये कहानी है। ये भी थोड़ा स्लो प्रोसेस है क्योंकि पहले आप बीटा मरकैप्टोएथेनॉल रखे हैं फिर हटा रहे हैं, तो ये प्रोसेस उतना फास्ट होगा कि स्लो होगा? ये भी स्लो होगा। और ये ऑक्सीडेशन नहीं है, मैंने यहां पे देखो स्लो ऑक्सीडेशन लिखा हुआ, ऑक्सीडेशन इसलिए क्योंकि आपने बीटा मरकैप्टोएथेनॉल को हटाया है तो इसलिए ऑक्सीडेशन है। यहां पे सिर्फ स्लो रीनेचुरेशन होगा, यहां पे भी स्लो ऑक्सीडेशन और रीनेचुरेशन है, और साथ में इन द सेकंड प्रोसेस यहां पे जो है स्लो सिर्फ रीनेचुरेशन है, कोई ऑक्सीडेशन नहीं है। यहां पे ऑक्सीडेशन कहां पे हो रहा है, यहां पे हो रहा है। और ये ऑक्सीडेशन कैसा होगा, फास्ट होगा कि स्लो होगा? फास्ट होगा, क्योंकि आपका हाइड्रोजन हाइड्रोफोबिक बन चुका है। अब जो ऑक्सीडेशन होगा फास्ट ऑक्सीडेशन होगा, फटाक से डाइसल्फाइड बॉन्ड बनेगा।
और अगर एक साथ दोनों हटा दो, किसी ने कहा कि मैं एक ही साथ यूरिया को हटा दूं और एक ही साथ बीटा मरकैप्टोएथेनॉल, तो यहां पे रीनेचुरेशन भी हो रहा है और ऑक्सीडेशन भी हो रहा है। और कैसा होगा वो? Fast oxidation and fast renaturation. और इस केस में प्रोटीन जो बनेगा वो कैसा होगा? करेक्टली हो जाएगा और नेटिव हो जाएगा। समझ में आया ये चीज? ठीक है, तो लो पढ़ लिया आपने। किसी को कंफ्यूजन होगा तो होपफुली ये क्लियर होगा कि एनफिंसन बाबा ने क्या किया था। उन्होंने ये वाला केस किया भी नहीं था, बीच वाला। उन्होंने ये स्लो ऑक्सीडेशन और फास्ट ऑक्सीडेशन की बात करी थी। ये बीच वाला केस जो है मैंने बता दिया अपनी तरफ से, ठीक है। तो इसको आप वीरेंद्र जो है एक्सपेरिमेंट के नाम से फ्यूचर में पढ़ लेना। मैंने किया नहीं है तो मैं नाम दे ही नहीं सकता, बस ऐसे मजाक में बोल दिया, क्योंकि मैं सिर्फ मॉडिफाई कर रहा हूं एक्सपेरिमेंट्स को। क्रेडिट मुझे मत दे देने लगना भाई, कुछ लोग सच में सीरियस हो जाएंगे, ठीक है। अब कोई ये बोलने लगेगा बाहुबली की जय हो, ऐसा नहीं है, ठीक है, कोई टेंशन की बात नहीं है। अब वापस आ जाओ, प्रोटीन फोल्डिंग पढ़ लिया, समझ में आ गया एनफिंसन का एक्सपेरिमेंट, हाँ या ना? अरे बोलो भाई, ठीक है। तो प्रोटीन फोल्डिंग एक इजी प्रोसेस लग रहा है कि कॉम्प्लेक्स सा प्रोसेस है? It is very complex. जितना इजी दिखता है उतना इजी है नहीं। सौ अमीनो एसिड, सौ अमीनो एसिड के पास फाई और साई एंगल, आर ग्रुप में काई एंगल। भाई साहब एक बात बताओ कि ये अगर कॉन्फर्मेशन तीनों एंगल का अगर एक एक पॉसिबल एंगल भी हो कि फाई साई की एक एक वैल्यू भी लेके चलोगे, एक अमीनो एसिड तीन कॉन्फर्मेशन रख सकता है, ऐसे कितने अमीनो एसिड कितने कॉन्फर्मेशन रखेंगे? और जब ऐसे रखेंगे तो एक बात बताओ क्या कि क्या पॉसिबिलिटी बहुत इंटरेस्टिंग बनेगी कि क्यों एकदम वैसा ही फोल्डिंग होती है। ये बहुत कॉम्प्लेक्स है, अभी भी पूरी तरह समझा नहीं गया है, पढ़ने में अच्छा लग रहा है लेकिन थोड़ी थोड़ी चीजें आएंगी। वेरियस मॉडल प्रपोज किया गया है, उसका एक स्पेसिफिक मॉडल है हाइड्रोफोबिक कोलैप्स, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, hydrophobic collapse. Let's discuss this one थोड़ा डिटेल में, तो धीरे धीरे आपको समझ में आएगा कि ये कॉम्प्लेक्स क्यों है। अभी थोड़ा और आगे बढ़ेंगे तब। अनफोल्डेड चेन्स जो होते हैं, जो आपके अनफोल्डेड चेन्स होते हैं, they collapse into globular state. ये कोलैप्स हो जाते हैं। पहले ये जो है फाइब्रल जैसा स्टेट होता है। याद रहे कि जब इस तरीके का स्टेट होगा प्राइमरी, तो ऐसे स्टेट को क्या बोलोगे? फाइब्रस स्टेट। कैसा बोलोगे भाई? Fibrous state. इससे ये बनाएगा सेकेंडरी स्ट्रक्चर, जैसे कि हेलिक्स या शीट या इस तरीके से जो है, इसको कौन सा स्टेट बोलोगे आप? क्रिस्टलाइन। कौन सा स्टेट होगा ये? क्रिस्टलाइन स्टेट होगा। और क्रिस्टलाइन स्टेट के बाद यहीं पे क्या होता है? हाइड्रोफोबिक हाइड्रोफोबिक कोलैप्स, और हाइड्रोफोबिक कोलैप्स के बाद जो है अल्फा हेलिक्स थोड़ा सा अंदर रहेंगे, बीटा शीट थोड़े से बाहर रहेंगे, और ये स्टेट क्या कहलाएगा? ग्लोबुलर स्टेट। क्या कहलाएगा? ग्लोबुलर स्टेट। अच्छा, यहां पे टर्सरी स्ट्रक्चर पूरा बना है कि बनना शुरू हुआ है? हाइड्रोफोबिक बनना शुरू हुआ, और जब बनना शुरू हुआ है तो हम ये चीज बोल सकते हैं कि ये जो ग्लोबुलर स्टेट है ये इनकम्प्लीट टर्सरी स्ट्रक्चर है। ये हम बोल सकते हैं कि इनकम्प्लीट टर्सरी स्ट्रक्चर, और ऐसे ग्लोबुलर स्टेट को बोला जाता है मॉल्टेन ग्लोब्यूल। क्या बोला जाता है? मॉल्टेन ग्लोब्यूल। तो अनफोल्डेड चेन जब हाइड्रोफोबिक कोलैप्स करके ग्लोबुलर स्टेट में जाते हैं तो कुछ इस तरीके से बनता है, fibrous, crystalline and then molten globule. ये कुछ इस तरीके से स्टेट चल रहे होते हैं। अब ये ग्लोबुलर स्टेट जो है फिर पूरा प्रॉपर थ्री डी स्ट्रक्चर में जाएगा और वो आपका जो है थ्री डी स्ट्रक्चर बना लेगा। इसमें जो इंटरेस्टिंग फोर्स इन्वॉल्व था वो था हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन। याद रहे कि प्रोटीन की फोल्डिंग में डाइसल्फाइड बॉन्ड जरूरी है, आयनिक इंटरेक्शन जरूरी है, हाइड्रोजन बॉन्ड जरूरी है, वॉन्डरवॉल फोर्सेस जरूरी है, लेकिन उन सबसे ज्यादा जरूरी है हाइड्रोफोबिक फोर्स, क्योंकि अगर यह हाइड्रोफोबिक कोलैप्स नहीं होगा तो प्रोटीन सही तरीके से फोल्ड करेगा ही नहीं। जो प्रोटीन फोल्डिंग इनिशिएट करवाता है वो यही है, हाइड्रोफोबिक कोलैप्स, और उसी की वजह से चीजें जो है बनती है। ठीक है, तो चलिए हम देखने की कोशिश करते हैं कुछ और चीजों के बारे में। तो जैसे मैंने बताया था, ये इंफॉर्मेशन वही लिखी गई है कि beta sheets are more common in the interiors of protein than surfaces. Beta sheets more common है interiors of the protein than surfaces, उल्टा लिखा हुआ है। ठीक है, अर्लीस्ट स्टेज में क्या बनेगा? बीटा, मैं उसकी बात करता हूं, beta sheets are less likely to form than alpha helix in the earlier stage. Earlier stage में सबसे पहले क्या बनेगा? अल्फा हेलिक्स बनेगा, बीटा कम बनेगा। या दूसरे शब्दों में बोले, दूसरे शब्दों में बोले कि alpha helixes are more likely to form than beta sheet in earlier stages, yes और नो? हम ये बोल सकते हैं ना कि अल्फा हेलिक्स पहले बनेगा और बीटा बाद में बनेगा। ठीक है, और ये चीज देखो, proline residue can occupy and the N terminal of an alpha helix. ये हो सकते हैं क्या? जनरली नहीं होते, लेकिन क्या कभी भी प्रोलीन रेजिड्यू एन टर्मिनस पे नहीं हो सकता? अग-, मैं जनरली बोल रहा हूं कि प्रोलीन नहीं होना चाहिए, लेकिन प्रोलीन ग्लाइसिन का जो टर्न वाला स्ट्रक्चर, लेकिन ये किसकी बात कर रहा है? ये टर्न की बात कर रहा है कि प्रोलीन रेजिड्यू की बात कर रहा है? ये सिर्फ प्रोलीन रेजिड्यू की बात कर रहा है, तो हो सकता है, ठीक है, लेकिन मोस्टली नहीं होता है। यहां पे जब अगर कैन बोला गया तो ये थोड़ा सा स्टेटमेंट को, चीजों को ध्यान रखे रहना, ऐसी चीजें आती। अब एक इंफॉर्मेशन ये जो है कि beta sheets more common in the interiors of protein than surfaces, जबकि मैंने तो उल्टा बोला था, अल्फा हेलिक्स जो है इंटीरियर बनेगा।
तो ये स्टेटमेंट क्या होना चाहिए, इसको हम बीटा सीट के तौर पे समझेंगे कि अल्फा हेलिक्स के तौर पे? ठीक है, इसको ये यहां पे जो है ध्यान रख लेना, दिस स्ट्रक्चर ये हो जाएगा आपका अल्फा हेलिक्स। गड़बड़ लिखा हुआ है, मैं इसको एक बार रीवेरीफाई करूंगा इस स्टेटमेंट को, ठीक है। ध्यान रखना कि अगर लिखा हुआ है, क्योंकि मैं लिटरेचर से लिया हूं, मैं इस स्टेटमेंट को रीवेरीफाई करूंगा तब मैं कंफर्म कर पाऊंगा कि क्या है, क्योंकि एक बार बुक से या थोड़ा लिटरेचर से देखना होगा। लेकिन अभी के लिए जो मैंने बताया है लॉजिकली अल्फा हेलिक्स मोर ज्यादा होना चाहिए इंटीरियर, क्योंकि अल्फा हेलिक्स में हाइड्रोफोबिक अमीनो एसिड का प्रेजेंस ज्यादा होता है, ठीक है, इसलिए। लेकिन अब मैं एक बार वेरीफाई करने के लिए इसलिए मैंने स्टार मार दिया यहाँ पे, तो ध्यान रहे। अब जब भी प्रोटीन फोल्ड करता है तो जैसा मैंने बताया था कि उसके पास एक कोर होगा और एक सरफेस होगा। सरफेस पे ज्यादातर कैसे अमीनो एसिड का प्रेजेंस होगा, हाइड्रोफिलिक, यानी यहाँ पे पोलर ज्यादा होंगे नॉन पोलर की तुलना में, चार्ज्ड अमीनो एसिड ज्यादा होंगे अनचार्ज्ड की तुलना में, यस और नो। तो सरफेस पे ज्यादातर आपके चार्ज्ड अमीनो एसिड्स होंगे या पोलर अमीनो एसिड्स होंगे, या दूसरे शब्द में बोले जो कोर होंगे उसमें हाइड्रोफोबिक अमीनो एसिड ज्यादा होंगे हाइड्रोफिलिक की तुलना में, या नॉन पोलर ज्यादा होंगे पोलर की तुलना में। अब ऐसा नहीं कि कोर में पोलर नहीं हो सकता है, कोर में पोलर भी हो सकता है लेकिन नॉन पोलर ज्यादा होगा। और ऐसा यह भी नहीं है कि सरफेस पे पोलर नॉन पोलर नहीं हो सकता, होगा लेकिन पोलर से कम होगा। ये इंफॉर्मेशन क्लियर है ना कि कहां पे कौन ज्यादा होगा कौन कम होगा। कोर का मतलब है कि ये पानी से बचने के लिए कोर बना है, सीधे समझ लीजिए। कोई भी जगह पे जो बीच में है वो चाहता है कि मैं बाहर जो वाटर का लेयर है उससे इंटरेक्ट ना करूं, इसलिए वो बीच में छुपा हुआ है। और वाटर से इंटरेक्ट वही नहीं करना चाहेगा जो कैसा हो, हाइड्रोफोबिक मोस्टली हो, ठीक है। तो ये कहानी कभी-कभी क्वेश्चन में आ जाता है कि सरफेस पे कैसा होगा, कोर पे कैसा होगा, तो ऐसी चीजों के ऊपर बातचीत कर लेते हैं।